Robin Ince द्वारा the importance of being interested, adventures in scientific curiosity से सबक। एक, जिज्ञासा की भावना को बढ़ावा दें, अपनी प्राकृतिक जिज्ञासा को अपनाएं और पोषित करें। विभिन्न विषयों में रुचि लेने से सीखने और व्यक्तिगत विकास को बढ़ावा मिलता है और ज्ञान की जीवन भर की खोज को ईंधन देता है। दो, स्थिति को चुनौती दें, मौजूदा विचारों और परंपरागत बुद्धिमत्ता को चुनौती दें। प्रश्न पूछना और गहरी समझ की तलाश करने से नए अंतर्दृष्टि और नवाचार हो सकते हैं। तीन, विविध परिप्रेक्ष्यों के साथ जुड़े, विभिन्न दृष्टिकोणों और विषयों का अन्वेषण करें। विभिन्न परिप्रेक्ष्यों के संपर्क में आने से आपकी समझ बढ़ती है और दुनिया के प्रति आपकी सराहना समृद्ध होती है। चार, जुनून परियोजनाओं को आगे बढ़ाएं। जो परियोजनाएं आपको वास्तव में रोमांचित करती हैं, उनमें समय और ऊर्जा लगाएं। जुनून से प्रेरित पीछा अक्सर अधिक संतुष्टि और रचनात्मक सफलता की ओर ले जाता है। पाँच, विकास मानसिकता को पोषित करें। चुनौतियों को सीखने के अवसरों के रूप में देखकर विकास मानसिकता अपनाएं। सीखने की प्रक्रिया का हिस्सा होने के रूप में असफलताओं और रुकावटों को अपनाएं और निरंतर सुधार के लिए खुले रहें। छह, खोज की यात्रा को महत्व दें। अन्वेषण और खोज की प्रक्रिया का आनंद लें। सीखने और पूछताछ की यात्रा गंतव्य या अंतिम उत्तरों के रूप में महत्वपूर्ण है। सात, ज्ञान और उत्साह साझा करें। दूसरों के साथ अपनी रुचियों और खोजों को साझा करें। ज्ञान साझा करने से न केवल दूसरों को सीखने में मदद मिलती है, बल्कि आपकी अपनी समझ और उत्साह को भी मजबूत करता है। आठ, जीवन भर सीखने को प्रोत्साहित करें। अपने जीवन भर जिज्ञासा बनाए रखने और नए ज्ञान की तलाश करने के लिए प्रतिबद्ध रहें। निरंतर सीखने से आपके दिमाग को सक्रिय और जुड़ाव में रखता है। नौ, अंतःविषय दृष्टिकोणों को अपनाएं। विभिन्न क्षेत्रों के अध्ययन से अंतर्दृष्टि को एकीकृत करें। अंतःविषय दृष्टिकोण एक अधिक समग्र समझ प्रदान कर सकते हैं और नवाचारी समाधानों को प्रेरित कर सकते हैं। दस, विज्ञान और प्रकृति के आश्चर्यों का जश्न मनाएं। विज्ञान और प्राकृतिक दुनिया के आश्चर्यों की सराहना करें और उनका जश्न मनाएं। ब्रह्मांड की सुंदरता और जटिलता को पहचानने से आपको दुनिया के साथ गहरा संबंध और सराहना मिलती है।